नमस्कार दोस्तों, तो हम आज की इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा कि Adobe Animate अच्छा है या Cartoon Animator 4 अच्छा है। दोनों में किसमें आप इजीली Animation करा सकते हैं, कौन से सॉफ्टवेयर में बहुत अच्छे से Animation कर सकते हैं और कौन से सॉफ्टवेयर को आप बहुत ही आसानी से कर सकते हैं और किसमें सीखने में डिफ़िकल्ट होता है, किसमें आसानी से सीख सकते हैं। तो इसी को लेके इस टॉपिक को लेके आया हूं और आज की इस वीडियो में आपको डिटेल से बताऊंगा कि कौन से सॉफ्टवेयर आपके लिए बेस्ट है और कौन से सॉफ्टवेयर आपको सीखना चाहिए। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले मैं आप लोग को धन्यवाद देना चाहता हूं कि आप लोगों ने हमें सपोर्ट किया है और यूडीमी पर जो हमने कोर्स लगाए हैं उसमें हमारा जो है दोनों कोर्स में लगाया हूँ, Animate CC का भी लगा चुका हूँ और Cartoon Animator 4 का भी लगा चुका हूँ और दोनों में लगभग जो है 100 स्टूडेंट ने हमारे कोर्स को परचेज किए हैं, जिसमें कि आप 87 जो है Animate CC का है और अगर Cartoon Animator 4 की बात करें तो उसमें से 13 स्टूडेंट ने लिया है। अब बात करते हैं कि इस दोनों कोर्स में हमने क्या सिखाए हैं। अगर आप नीचे करते हैं यहाँ पे, आप यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारा जो है Animate CC का कोर्स है, जिसमें कि हमने 4 सेक्शन में डिवाइड किया हूँ, जिसमें हम इंट्रोडक्शन पहले बताया हूँ कि सॉफ्टवेयर के बारे में क्या-क्या है, टूल्स का कैसे यूज करते हैं, बेसिक Animation क्या है। उसके बाद बात करते हैं तो हमने इसमें कैरेक्टर को क्रिएट करके दिखाए हूँ। आप देख सकते हैं हर टाइप का कैरेक्टर, चाहे वो जो है मेन है, वोमेन है, यहाँ पे बर्ड का भी हम दिखाए हैं और एनिमल्स का भी मैं दिखाया हूँ। तो इस टाइप से मैंने कैसे क्रिएट करते हैं वो भी दिखाया हूँ। उसके बाद बात करते हैं Animation की, तो Animation के लिए भी मैंने Lips का सिंक्रोनाइज, EyeBlink, एनिमल का Animation, उसके बाद आप बर्ड का Animation, तो सभी टाइप के Animation भी आपको यहाँ पे करके दिखाया हूँ। और लास्ट में अगर सेक्शन की बात करें तो हम यहाँ पे जो है कुछ सीन्स को क्रिएट करके दिखाया हूँ, camera को कैसे यूज करेंगे, बारिश का Animation कैसे कराते हैं। और लास्ट में मैंने आपको दिखाया था कि अगर आपका कैरेक्टर कार्टून बन जाता है तो उसको हम एक्सपोर्ट कैसे करते हैं एम पी फोर में। तो ये मैंने डिटेल से इस कोर्स में मैं बात किया हूँ, आप यहाँ जाके चेकआउट कर सकते हैं और आपको अगर अच्छा लगता तो आप इनरोल कर सकते हैं। इसी टाइप से हम बात करते हैं Cartoon Animator 4 की, तो इसमें भी दोस्तों हमने पूरा डिटेल से बनाने की कोशिश किया हूँ, जिसमें कि आप पहला इंट्रोडक्शन दिया हूँ, जिसमें कि आप टूल्स के बारे में, प्रॉपर्टी के बारे में, जी थ्री कैरेक्टर क्या होता है, जी टू कैरेक्टर क्या होता है, टाइमलाइन, CreateScenes, तो इस टाइप के जो है हमने Animation, हमने जो है इसके इंट्रोडक्शन बताया हूँ। उसके बाद बात करते हैं तो यहाँ पे कैरेक्टर को लेके, तो हमने कैरेक्टर भी यहाँ पे मैंने क्रिएट करके आपको दिखाया हूँ कि जी टू कैरेक्टर कैसे क्रिएट करते हैं, एनिमल्स का कैसे बनाते हैं, किड्स के होते हैं, बच्चे के जो कैरेक्टर कैसे बनाते हैं, ये सभी का हमने क्रिएट करके दिखाया हूँ कि यहाँ पे कैसे क्रिएट करते हैं। उसके बाद बात करते हैं Animation की, तो यहाँ पे Animation भी हम हर टाइप के Animation को लेके यहाँ पे दिखाया हूँ, चाहे वो एनिमल्स हो या बर्ड हो या कोई कैरेक्टर हो या डॉग हो, हर टाइप का Animation भी मैंने करके दिखाया हूँ यहाँ पे। उसके बाद बात करते हैं सीन्स की, तो मैंने यहाँ पे कुछ सीन्स को भी क्रिएट करके दिखाया हूँ, उसको Scene को कैसे क्रिएट करते हैं और वहाँ पे हम camera का भी यूज करके हम कैसे Scene को जूम इन जूम आउट या लेफ्ट राइट या कैसे सेट कर सकते हैं वो भी दिखाया हूँ। और लास्ट में मैंने इसमें भी दिखाया हूँ कि आप इसमें जो है एक्सपोर्ट कैसे करते हैं वीडियो को, जो कि आप कहीं पे यूज कर सकें। तो ये मैंने दोस्तों डिटेल से दोनों कोर्स को बनाया हूँ। अगर आपको लगता है कि ये कोर्स अच्छा है तो आप इसको इनरोल कर सकते हैं। जिसमें कि अगर ड्यूरेशन की बात करते हैं दोस्तों, तो आप Cartoon Animator 4 में जो है आपको जो है यहाँ पे देख सकते हैं नीचे जो है 8 घंटे 46 मिनट का कोर्स ये है। और इसमें दोस्तों अगर आप इनरोल करते हैं इस कोर्स को तो आपको ये लाइफ टाइम एक्सेस होगा। और इसमें हम कुछ डे बाय डे इसमें नए नए वीडियो भी हम डालेंगे, जो हमें लगेगा कि ये इस कोर्स में ये जो है इस टाइप का Animation होना चाहिए, तो हम इसमें उसको भी हम धीरे धीरे ऐड करेंगे। और ये आपको लाइफ टाइम फ्री है, तो आप इजीली जो है कभी भी एक्सेस कर सकते हैं। जब भी आपको लगे कि हमें ये कहाँ से सीखना है, ये कैसे होगा, आप इस जो है कोर्स अगर इनरोल करते हैं तो आप उसको लॉगिन करके यहाँ पे देख सकते हैं। इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और इसका प्राइस अभी आपको यहाँ पे 1799 रुपया शो कर रहा है, लेकिन हमने इसके लिए आप लोग के लिए हमेशा Coupon Code शेयर करते रहता हूँ, जिससे कि इस प्राइस को आप कम कर सकें। तो हमने इसी तरह से डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका जो लिंक दिया हुआ है दोनों कोर्स का, और दोनों कोर्स 1799 का है, लेकिन आप अगर आप Coupon Code अप्लाई करते हैं तो दोनों कोर्स आप 499 रुपया में ले सकते हैं। तो ये था दोस्तों हम जो यूडीमी पे कोर्स लगाए हैं Cartoon Animator 4 और Animate CC का। तो चलिए अब दोस्तों टॉपिक पे वापस आते हैं और हम देख रहे थे Adobe Animate CC अच्छा है या Cartoon Animator 4। तो दोस्तों हम पहले बात करते हैं कि दोनों जो है दोनों के लिए हमारा जो सिस्टम होता है किस टाइप का होना चाहिए। तो मैंने दोस्तों पीछे के वीडियो में भी आपको दिखाए थे कि Cartoon Animator 4 या Adobe Animate CC जो है उसके लिए हमें सिस्टम की कॉन्फ़िगरेशन क्या होना चाहिए। तो हम इसमें एक बार फिर से बात करते हैं। तो आप देख सकते हैं अगर Animate CC है तो उसके चलाने के लिए आपको आठ जी बी रैम होना चाहिए, चार जी बी जो है एक्स्ट्रा स्पेस होना चाहिए, और इसका जो मॉनिटर का रेजोल्यूशन होना चाहिए 1920 और 1080 होना चाहिए। जो है Animate CC जो है स्मूथली रन करेगा आपके सिस्टम में।
इसी टाइप से अगर बात करते हैं Cartoon Animator 4 की, तो इसमें आपको दोस्तों सेम है आठ जी बी रैम, चार जी बी एक्स्ट्रा स्पेस और उन्नीस सौ बीस दस सौ अस्सी जो है मॉनिटर का रेजोल्यूशन होना ज़रूरी होता है, जिससे कि आपको ये सॉफ्टवेयर जो है आसानी से रन कर सके। इसी टाइप से बात करते हैं दोस्तों Adobe Animate के Interface के बारे में। तो दोस्तों Adobe Animate CC का जो Interface है बहुत ही इको फ्रेंडली है और इसमें डार्क बैकग्राउंड बहुत ही अच्छा लगता है, जिसमें कि आप जो है हर चीज़ को आप यहाँ पे अरेंज कर सकते हैं अपने तरीके से। और यहाँ पे आप देख सकते हैं हर चीज़ जो है अरेंज किया हुआ है और इसको जो है अपने तरीके से मॉडिफाई भी कर सकते हैं। इसी टाइप से अगर Cartoon Animator 4 के Interface की बात करें तो Cartoon Animator 4 का जो Interface है वो बिल्कुल वाइट बैकग्राउंड पे है, लाइट बैकग्राउंड पे है। और इसमें दोस्तों भी आपको हर टाइप का जो है टूल्स यहाँ पे दिया हुआ है, प्रॉपर्टी यहाँ पे दिया हुआ है। और यहाँ पे जो है इसके जो है मैनेजर है, कंटेंट मैनेजर, सीन्स मैनेजर, तो इस टाइप से ये भी अच्छे तरीके से अरेंज किया गया है। तो दोनों सॉफ्टवेयर अगर देखते हैं तो इसका जो Interface है बहुत अच्छा है और इको फ्रेंडली है। इसमें भी आप जो है अरेंज कर सकते हैं हर Tool को, हर जो सेक्शन है उसको। उसके बाद अगर बात करें दोस्तों फाइल सपोर्ट की, तो दोस्तों अगर आप Adobe Animate CC जो फाइल सपोर्ट करता है उसमें आप देख सकते हैं पीएसडी को आप इंपोर्ट कर सकते हैं आसानी से। इसी टाइप से एआई की फ़ाइल जो होते हैं, Illustrator की फ़ाइल, उसको भी आप इंपोर्ट कर सकते हैं। आप जेपीजी को आसानी से इंपोर्ट कर सकते हैं, पीएनजी को आसानी से इंपोर्ट कर सकते हैं। आप यहाँ पे एम पी थ्री भी ला सकते हैं, एम पी फोर भी ला सकते हैं, यहाँ पे वीडियो भी लेके आ सकते हैं और जो एस बी फाइल जो होते हैं, वेब फाइल, उसको भी आप Animate CC में आप ला सकते हैं आसानी से। अब इसी तरह से अगर बात करते हैं Cartoon Animator 4 में जो फाइल सपोर्ट की, तो उसमें हम देखते हैं दोस्तों, अगर आप दोस्तों Cartoon Animator 4 यूज कर रहे हैं तो जिसमें कि आप जो है आसानी से पीएसडी फाइल को इंपोर्ट कर सकते हैं, जेपीजी को इंपोर्ट कर सकते हैं, पीएनजी को इंपोर्ट कर सकते हैं। और इसमें सबसे बड़ी बात होता है दोस्तों कि आप जो है Animate CC में जो आप एसडब्ल्यूएफ फाइल बनाते हैं उसको भी आप यहाँ पे इंपोर्ट कर सकते हैं। उसके बाद आप एम पी थ्री को इंपोर्ट कर सकते हैं। और उसी तरह से अगर Cartoon Animator 5 अगर यूज कर रहे हैं जिसमें कि आप Illustrator की फ़ाइल भी इंपोर्ट कर सकते हैं, एम पी फोर को इंपोर्ट कर सकते हैं, वीडियो को भी इंपोर्ट कर सकते हैं और जो एस बी जी फाइल होता है, जैसे वेब फाइल होता है, उसको भी आप आसानी से इंपोर्ट कर सकते हैं अगर Cartoon Animator 5 यूज करते हैं तो। इसी टाइप से दोस्तों बात करते हैं अगर कैरेक्टर क्रिएशन की। अगर आप दोस्तों Animate CC पर आप यूज कर रहे हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है टूल्स दिया हुआ है, हर कैरेक्टर को आप यहाँ से आसानी से क्रिएट कर सकते हैं। जैसे ब्रश Tool दिया है, पेन Tool दिया है, यहाँ पे शेप का Tool भी दिया हुआ है। अगर आप Animate CC की बात करें तो यहाँ पे दोस्तों कोई भी कैरेक्टर को आप आसानी से क्रिएट कर सकते हैं। जिस टाइप के आप देख रहे हैं मेरे स्क्रीन पर, इस टाइप का कोई भी कैरेक्टर हो या चाहे बर्ड हो या जैसे कि आप देख सकते हैं वोमेन का कैरेक्टर है, इसको आसानी से आप क्रिएट कर सकते हैं और यहाँ पे Animation करा सकते हैं।
इसी टाइप से अगर हम बात करते हैं Cartoon Animator 4 की, तो वहाँ पे आप कोई भी कैरेक्टर को, को बना नहीं सकते हैं। जैसे कि मैं आपको दिखाऊं तो जो यहाँ पे कैरेक्टर होते हैं, यहाँ पे कोई भी टूल्स ऐसा नहीं दिया हुआ है जिसमें कि आप कोई भी कैरेक्टर को आप बना सकते हैं। यहाँ पे होता क्या है कि यहाँ पे जो कैरेक्टर यहाँ पे इनबिल्ट दिया हुआ है बहुत सारा, उस कैरेक्टर हमको हम जो है लेकर आते हैं यहाँ पर। इस कैरेक्टर को अगर आप लेकर आते हैं तो इस कैरेक्टर को जो है आपके पास अगर पीएनजी हो, पीएसडी हो, तो यहाँ पे इसको जो है रिप्लेस करा सकते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं इस टाइप का जो कोई भी कैरेक्टर यहाँ पे जब आप लेकर आते हैं तो उसको आप जो है अपने कैरेक्टर के अकॉर्डिंग रिप्लेस करा सकते हैं। इसी टाइप से अगर बात करते हैं दोस्तों इसमें Animation की, तो Adobe Animate CC जो है उसमें Animation बहुत अच्छे से करा सकते हैं। यहाँ पे जो है कोई भी कैरेक्टर को आप यहाँ पे लाते हैं और क्रिएट करते हैं Animate CC में और उसको आसानी से जो है Animation की करा सकते हैं। जैसे कि आप मेरे स्क्रीन पे आप देख सकते हैं इस कैरेक्टर को जैसे वॉक कराना हो, कुछ भी कराना हो, आप आसानी से इसको करा सकते हैं। इसी टाइप से हम अगर बात करते हैं Cartoon Animator 4 में, इसमें दोस्तों कोई भी चीज़ को Animation करना बहुत ईजिली से करा सकते हैं। मान लीजिए ये हमारा कैरेक्टर है, इसको यहाँ पे Animation दिया हुआ है, इसको जो है motion यहाँ पे दिया हुआ है और इस motion को लेके हम जो है इसको आसानी से Animation करा सकते हैं। जैसे मान लीजिए यहाँ पे फीमेल के लिए है, साइड व्यू है, इस पे अगर क्लिक करते हैं देखिए इस कैरेक्टर में जो है इस टाइप का motion अप्लाई हो जाता है। कोई भी कैरेक्टर हो, देखिए कुछ इस टाइप का इसमें Animation अप्लाई हो जाता है। लेकिन जब Animate CC की अगर बात करते हैं, यहाँ पे जो है कोई भी Animation दिया नहीं है, आप यहाँ पे सभी चीज़ को मैनुअली कर सकते हैं। और, और दूसरी चीज़ क्या होता है कि आप अगर Cartoon Animator 4 पे यूज करते हैं तो यहाँ पे कोई भी कैरेक्टर जो होता है इसको जो है कोई भी जब Animation करते हैं तो BoneTool होता है, उसी के अकॉर्डिंग इसको Animation करा सकते हैं। आप देखिए कोई भी कैरेक्टर हो यहाँ पे सभी पे BoneTool अप्लाई करके इसको Animation करा सकते हैं। वहीं अगर हम बात करते हैं Animate CC में, तो यहाँ पे ज़रूरी नहीं होता कि हर चीज़ को बोन अप्लाई करना चाहिए, यहाँ पे मैनुअली भी Animation करा सकते हैं, बोन के थ्रू भी Animation करा सकते हैं। तो Cartoon Animator 4 से बहुत बेटर है Animate CC, लेकिन आपको Animate CC में टाइम ज़्यादा लगेगा, लेकिन Cartoon Animator 4 में जो है आपको ईजिली कोई भी चीज़ को Animation करा सकते हैं। दोस्तों लास्ट में बात करते हैं कि कौन सा सॉफ्टवेयर बेस्ट है, क्या Animate CC बेस्ट है या Cartoon Animator 4। तो दोस्तों इसमें हम बात करते हैं तो Animate CC जो होता है दोस्तों, इसमें कोई भी चीज़ को आप क्रिएट कर सकते हैं आसानी से, लेकिन आप Cartoon Animator 4 में कोई भी चीज़ को आप क्रिएट नहीं कर सकते हैं। दोनों में ये जो है सबसे बड़ी डिफरेंट है। और अगर बात करते हैं दोस्तों तो दोनों सॉफ्टवेयर जो है पीएसडी जो होते हैं इसको सपोर्ट करते हैं, जो कि Photoshop की फ़ाइल होता है, उस दोनों सॉफ्टवेयर जो है सपोर्ट करते हैं।
तो आप अगर इसमें जो Animate CC है उसमें अगर आपके पास पीएचडी है तो भी आप क्रिएट कर सकते हैं और यहाँ पे आप इसको क्रिएट भी कर सकते हैं खुद से। लेकिन आप एनिम-, Cartoon Animator 4 की बात करते हैं तो इसमें आप जो है पीएचडी को इंपोर्ट कर सकते हैं, यहाँ पे कोई भी कैरेक्टर को जो है बना नहीं सकते हैं। अब बात करते हैं मार्केट की, तो दोस्तों Animate CC जो है बहुत मार्केट में चल रहा है, लेकिन Cartoon Animator 4 में जो है अभी मार्केट में बहुत कम चल रहा है। अगर आप जॉब करना चाहते हैं तो Adobe Animate सीखना ज़रूरी होता है, इसी के बेस पे आपको कंपनी हायर करती है। और अभी जो जितने भी आप Animation देखते हैं, चाहे वो टीवी पर देखते हैं चाहे यूट्यूब पे देखते हैं, सभी का सभी जो है ज़्यादातर यूज जो है Adobe Animate CC का किया हुआ रहता है। लेकिन Cartoon Animator 4 जो है अभी के लिए आपके लिए बेस्ट होगा, क्योंकि इसमें जो है आप कोई भी कार्टून को जल्दी बना सकते हैं। एक बार अगर कैरेक्टर बना लेते हैं, उसमें अगर Animation लगाते हैं तो उस Animation को बार-बार लगा सकते हैं। लेकिन Adobe Animate में ऐसा नहीं है, आपको हर किसी का अलग-अलग Animation लगाना होगा। तो ये था दोस्तों Animate CC और Cartoon Animator 4 में जो है डिफरेंट के बारे में। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए thank you.